नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, मैं हूं आदेश पुरी। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के द्वारा ली जाने वाली परीक्षाओं के रिजल्ट के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हमने आपसे बताया था कि 27 मार्च को ड्राइवर का रिजल्ट आएगा। बिहार पुलिस ड्राइवर का रिजल्ट आने के बारे में हमने ही आपको बताया था, लेकिन आपको हम बता दें कि ऐसी खबर हमने सीएसबीसी से प्राप्त सूचना के आधार पर चलाई थी और आज स्पष्टीकरण भी हमने पूछा उनसे, दूरभाष पे बात हुई थी फ़ोन पे। उन्होंने कहा कि एक नोटिस छूट गया था, उसमें आपने देखा होगा कि 27 तारीख को ही सीएसबीसी के द्वारा एक नोटिस दिया गया था जो कि चालक सिपाही वर्ग से ही संबंधित था और इसी के कारण रिजल्ट डिले हो गया, लेट हो गया। और बीच में जो है होली की छुट्टी थी, शब बारात है, जिसके कारण ये रिजल्ट जो है वो नहीं आ पाया। लेकिन ओएसडी साहब ने बताया है कि 11,880 सिपाही पद के जो छात्र हैं जो रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, 10 अप्रैल तक उनका रिजल्ट दे दिए जाने की पूरी संभावना है। उनके द्वारा अभी कुछ देर पहले ही मेरी बात हुई है, उन्होंने कहा है कि चूँकि कैंडिडेट बहुत ज़्यादा है और बीच में छुट्टी 2-3 दिनों की हो गई, इसके कारण हम लोग ड्राइवर का रिजल्ट नहीं दे पाए, जो कि बहुत जल्द दी जाएगी। हालांकि उन्होंने डेट नहीं बताया कि अब किस डेट को दिया जाएगा, लेकिन ये कहा उन्होंने कि बहुत जल्द दे दी जाएगी। वही 11,880 जो उनका कार्य जो है काफ़ी तेज़ी से चल रहा है और उनका कहना ये भी है कि बहुत ज़्यादा कैंडिडेट हैं और इसी कारण जो है बहुत बार चेक करना पड़ता है, बहुत सारे दस्तावेज और उनके जो रोल नंबर हैं या फिर उनका जो टेस्ट हुआ, नंबर हुआ, ये सारे को मैचिंग कराना पड़ता है, देखना पड़ता है, जांच करना पड़ता है, ताकि किसी भी प्रकार का त्रुटि न हो, कोई गलती न हो, उसकी संभावनाएं न के बराबर हो। इसके लिए कार्य जो है युद्ध स्तर पे चल रहा है और 10 अप्रैल तक इस रिजल्ट को जारी कर दिया जाएगा। वही वनरक्षी वनपाल के बारे में उनका कहना था कि 15 अप्रैल तक हम लोगों ने एक तरह से कमिटमेंट किया है कि जितने भी लंबित रिजल्ट है उनकी उनका रिजल्ट हम जारी कर दें। 15 अप्रैल तक उन्होंने कहा है, संभावनाएं जताई हैं, जैसा कार्य चल रहा है पूरी संभावना है कि 15 अप्रैल तक पूरे रिजल्ट जो है वो जारी कर दिए जाएंगे। तो आप इत्मीनान रखें, आपके लगातार कमेंट आ रहे हैं हमें, लेकिन हमारा भी जब तक संपर्क नहीं होगा, जब तक सही जानकारियां नहीं मिल पाएंगी, तब तक हम भी कैसे आपसे शेयर कर सकते हैं। हमारी अभी बात हुई है, आपसे मैं शेयर कर रहा हूं अभी इस बात को कि 11,880 जो सिपाही भर्ती का जो रिजल्ट है वो 10 अप्रैल तक उन्होंने कहा है कि मैक्सिमम इसकी पूरी संभावना है कि 10 अप्रैल तक ये रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके साथ ही साथ आपको हम बता दें कि जो भी आपसे हम सूचनाएं जो शेयर करते हैं वो आयोग के द्वारा उनके जो अधिकारी होते हैं या वहाँ से निकल के आती है वही शेयर करते हैं, या फिर वैसे छात्र या कॉमन जो बातें हो जाती है वो हम शेयर करते हैं। ऐसा नहीं है कि हम सबसे पहले या रहस्य का उद्घाटन का, रहस्य का जो है वो पर्दाफाश करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये कॉमन बातें हैं। ये भी अगर आप सी एस बी सी में जाएंगे तो वहाँ हर एक जो स्टाफ होगा जिसको इसकी जानकारी होगी वही आपसे यही जानकारी शेयर करेगा। तो हम कोई अजूबा चीज़ आपको नहीं बताते हैं, जो हमारी बात होती है वही शेयर करते हैं। ड्राइवर रिजल्ट के बारे में हमें सूचना मिली थी कि अगले दिन, जिस दिन हमने वीडियो किया था कि अगले दिन वो रिजल्ट आ जाएगा, उसकी पूरी संभावनाएं उनकी तरफ से व्यक्त की गई थी कि कल हम रिजल्ट दे रहे हैं। लेकिन आज हमने उनसे पूछा तो उनका कहना था कि उसमें कुछ प्रक्रिया बाधित रह गई थी, जिसके कारण हमने रिजल्ट नहीं दिया और बीच में छुट्टी हो गई, होली की, शब बारात की छुट्टी हो गई, जिसके कारण कार्य प्रभावित रहा और बहुत जल्द उसके बारे में रिजल्ट दे दिया जाएगा। वनपाल, वनरक्षी, इन सभी का रिजल्ट आयोग की तरफ से ये कहा जा रहा है कि 10 से 15 अप्रैल के बीच में सभी रिजल्ट देने की पुरजोर कोशिश की जा रही है। काम चल रहा है, बहुत तेज़ी से काम चल रहा है। तो ये अपडेट है, आप भी थोड़ा संयम रखें, कंट्रोल करें अपनी भावनाओं को। हम, मैं समझ सकता हूं कि जब रिजल्ट फाइनल आने वाला होता है तो कितनी बेचैनी होती है और उसे लोग चाह के भी नहीं रोक पाता है और हमेशा वेबसाइट चेक करते रहना या कोई भी सूचना उसके बारे में आती है तो काफ़ी उसके प्रति जागरूक हो जाते हैं, उसे खोल के देखते हैं, सुनना पसंद करते हैं। ये हर एक व्यक्ति का ये कॉमन जो है ये लक्षण होता है कि जिसका वो इससे बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहता है, जिस रिजल्ट या जिस सूचना का, उसके बारे में काफ़ी उत्सुक रहते हैं। हम आपकी भावनाओं को पूरी तरह समझ रहे हैं, लेकिन हम आपके भावनाओं के साथ खेलना भी नहीं चाहते हैं। जो भी हमें जानकारी मिल रही है सटीक, वही आपको हम बता रहे हैं। जो जो हमने बताया कि ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पद दस तारीख तक रिजल्ट दे दिए दिए जाने की पूरी संभावना है। तो वही ड्राइवर बिहार पुलिस का, उसका भी दो तीन दिनों में ही बहुत जल्द रिजल्ट उसका भी दिया जाए। कहने का मतलब है कि 15 अप्रैल तक सी एस बी सी द्वारा जितनी भी परीक्षाएं ली गई है उसका रिजल्ट दे दिया जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जैसे कोई अपडेट होगा ज़रूर लेकर आएंगे हम। विश्वास रखिए और जुड़े रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।